Well hello friends, welcome back to another video. मैं दीपक एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। तो यहाँ हम बात करने वाले हैं होंडा एस पी 160 की पांच ऐसी चीज़ों के बारे में बात जो कि आपका जानना जरूरी है। अगर आप भी 160 सीसी में न्यू बाइक लेना चाह रहे हैं और आपने एस पी को चूज़ किया है तो आपका जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले पॉइंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम बात करेंगे इसके जो एस पी है ब्रांड, जो एस पी नेम है उसके बारे में और दिखाएंगे और इसकी डिज़ाइनिंग के बारे में। सबसे पहले मैं बात करूँ डिज़ाइनिंग की, ये सीधा सीधा 125 सीसी से इंस्पायर्ड है तो लुक वाइज आपको सेम ही फील देगा। और यहाँ पर एस पी जो एस पी 125 है वो इंडियन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस, काफ़ी ज़्यादा चला हुआ वेरिएंट है, तो इस होंडा ने उसी नेम को यूज़ किया है ताकि इस बाइक को भी आगे जाके चलाए। बाकी कैसा अपडेट आएगा वो तो वक्त ही बताएगा। बाकी अगर डिज़ाइन की बात करें काफ़ी अच्छा है, फ्रंट का लुक काफ़ी अच्छा है, लाइट आपको एलईडी देखने को मिलती है। अभी हम बात करें दूसरे पॉइंट की, दूसरा पॉइंट जो है वो इसके इंजन को लेके कि इसके अंदर आपको एक सौ वन सिक्सटी टू सी सी का single cylinder four valve air cooled engine देखने, देखने को मिलता है, जो जनरेट करता है thirteen point four B H P and fourteen point five N M of peak torque. तो <clears throat> ये जो इंजन है ये होंडा यूनिकॉर्न, मतलब होंडा यूनिकॉर्न 160 से लिया गया है। तो हाँ, एक चीज़ कह सकते हैं कि ये जो इंजन है ये ट्राइड एंड टेस्टेड है कि ऑलरेडी इस इंजन को टेस्ट किया गया है। और आप भी जानते होंगे कि होंडा की तरफ से आने वाले इंजन जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया एंड रिफाइंड, काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं होंडा की तरफ से आने वाले। बाकी एक अच्छे से स्पेशल पॉइंट की बात करें कि मार्केट में <clears throat> मार्केट में जो आपको और इंजन देखने को मिलते हैं वो अराउंड आपको सिंगल ही देखने को मिलेंगे, लाइक सिंगल स्टार्ट, जैसे कि किक हो, जैसे कि ओनली सेल्फ हो गया, या फिर कुछ बाइकें आती हैं जो ओनली किक स्टार्ट आती हैं, बट यहाँ पर आपको दोनों ऑप्शन मिलेंगे, मतलब सेल्फ स्टार्ट और किक स्टार्ट दोनों ही देखने के लिए मिलेंगे। अब तो थर्ड जो थिंक है, वो जो थर्ड चीज़ है वो है इसकी ब्रेकिंग सिस्टम को लेकर। यहाँ पर होंडा ने इसके अंदर आपको डुअल डिस्क ऑफर किया है, मतलब कि यहाँ पर आपको डुअल डिस्क देखने के लिए मिल जाता है। जैसे कि फ्रंट में भी आपको डिस्क मिलेगा, फ्रंट में एबीएस होगा, वहीं रेयर में भी डिस्क मिल जाएगा। यहाँ पर आपको रेयर में डिस्क देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सिंगल डिस्क और डुअल डिस्क दोनों ही ऑफर किए गए हैं होंडा की तरफ से कि जो ज़्यादा अच्छी ब्रेकिंग चाहते हैं वो डुअल डिस्क ले सकें, या फिर जिनके लिए नॉर्मल ईजीली लगेगा तो वो single channel single channel with disc ले सकते हैं। तो मतलब कि यहाँ पर होंडा ने इसकी ब्रेकिंग सिस्टम के लिए इसको रखा है। हालांकि जो यूनिकॉर्न आती है उसमें आपको डुअल डिस्क देखने के लिए नहीं मिलता है, बट इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पर अगर हम प्राइसिंग पॉइंट की बात करें तो इस प्राइसिंग रेंज में आपको dual disc bike Apache two भी देख सकते हैं, जिसमें आपको इस प्राइसिंग से उस प्राइसिंग से कम देखने के लिए मिलेगा। तो अभी हम बात कर लेते हैं इसके फोर्थ पॉइंट की। तो इसके फोर्थ पॉइंट जो है वो है इसका टेल सेक्शन। हाँ, टेल सेक्शन मेरे को काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगा, काफ़ी अलग लगा, क्योंकि टेल सेक्शन जो है वो पीछे से देखने से कहीं से कहीं तक नहीं लगता कि ये एसपी सीरीज़ की एक बाइक है, एसपी के अंदर आने वाली एसपी का ही वेरिएंट एक है 160 सीसी में, क्योंकि इसकी जो टेल लाइट है वो देखने में काफ़ी ज़्यादा यूनिक एंड स्पोर्टी लगती है। यहाँ पर आपको फुल्ली एलईडी लाइट देखने मिलेगी हैलोजन बल्ब सेटअप के साथ। और वहीं अगर रेयर टायर की बात करें तो इसके कंपेरिजन में आपको अपाचे टू we देखने की मिलती है, बट वहीं पर वहाँ पर भी आपको 120 सेक्शन का टायर मिलेगा, बट यहाँ आपको 130 सेक्शन का, मतलब कि उससे ज़्यादा साइज़ का मतलब उससे ज़्यादा मोटा टायर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी हद तक अच्छा है। और इसमें अगर बात करें इसके मीटर्स की सेकंड पॉइंट की, इसी वाले <clears throat> पॉइंट में तो यहाँ पर आपको फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल देखने के लिए मिलता है, जिसके अंदर आपको मल्टी ऑप्शंस मिलेंगे, सारी डिटेल्स शो हो जाती हैं। लाइक सबसे पहले बात करें, यहाँ पर आपको न्यूट्रल देखने मिल जाता है, जिसके साथ साथ आपको आरपीएम वगैरह देखने को मिलेगा। वहीं नीचे की तरफ आपको आपको फ्यूल ऑप्शन देखने मिलेगा, यहाँ आपको ओडोमीटर, किलोमीटर और यहाँ साइड स्टैंड मोड देखने को मिलेगा और ट्रिप ए और यहाँ कुछ स्विचेस देखने के लिए मिलते हैं जो इनके ट्रिप ट्रिप वगैरह को सेट करते हैं। यहाँ एवरेज वगैरह देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पर कुछ और अलग-अलग ऑप्शन देखने के लिए आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको मल्टी डिस्प्लेइंग एक फुल डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलता है, जो कि आपको काफ़ी हद तक सारे फीचर्स एंड सारे स्पेसिफिकेशंस वगैरह वगैरह प्रोवाइड करवाई जाती हैं। अब वहीं हम बात कर लेते हैं इसके फोर्थ पॉइंट को लेकर, फिफ्थ पॉइंट को लेकर। तो यहाँ फिफ्थ पॉइंट जो है वो है इसमें कलर वेरिएंट्स वगैरह के लिए। तो यहाँ पर आपको होंडा काफ़ी हद तक काफ़ी ज़्यादा डेली रूटीन, डेली यूज़ या जो भी लोगों को नॉर्मली कलर्स पसंद आते हैं वो ऑफ़र करता है। लाइक ब्लू हो गया, रेड हो गया, ग्रे हो गया और, और भी कुछ कलर्स हो गए। ये बहुत सारे आपको होंडा प्रोवाइड करवाता है, जिसके अंदर आपको अलग-अलग ढेर सारे कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर ये काफ़ी हद तक अच्छा है मेरे हिसाब से, क्योंकि होंडा ने काफ़ी हद तक काफ़ी अच्छे अच्छे कलर और डेली रूटीन में आने वाले कलर ही निकाले गए हैं। और अब हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग की। तो यहाँ पर आपको लो बजट ये बाइक देखने को मिल जाती है 160 सीसी में। Low budget in the sense कि आपको ये डुअल सिंगल चैनल एबीएस मतलब सिंगल डिस्क और डुअल डिस्क दोनों ही देखने के लिए मिलेगी। और पहले मैं इसमें आपको एक कलर दिखा देता हूँ। लाइक पहला तो ये ग्रे हो गया, ग्रे के बाद आपको एक और कलर देखने को मिलता है जो कि होता है लाइक मरूनिश टाइप का, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा अलग लगता है। वहीं आपको रेड देखने के लिए मिल जाएगा और भी आपको वाइट कलर भी देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे <clears throat> आपको वाइट टाइप में एक कलर और देखने मिल जाता है। हाँ, मैं प्राइसिंग की बात करें तो आपको प्राइसिंग अराउंड सिंगल डिस्क की आपको एक लाख ग्यारह हज़ार से बारह हज़ार एक्स शोरूम देखने को मिलेगा। वहीं हम प्राइसिंग की बात करें डुअल डिस्क की तो आपको डुअल डिस्क एक लाख बाईस हज़ार नौ सौ रुपये देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी हद तक एक सौ साठ सीसी के सेगमेंट में आने वाली अच्छी बाइकों में आ जाती है। पर होंडा काफ़ी हद तक अच्छी चीज़ें तो फेस कर नहीं रहा है एक सौ साठ सीसी के <clears throat> सेगमेंट में। तो एक सौ साठ सीसी के सेगमेंट में होंडा ने अब तक जितनी भी बाइकें निकाली हैं वो फेलियर ही रही हैं। बट अब देखते हैं एसपी के साथ क्या होता है। एक्स ब्लेड, हॉर्नेट और हॉर्नेट दो बार आ चुकी है और यूनिकॉर्न भी कुछ खास ज़्यादा चलती नहीं है होंडा की जो बाइक है। तो इसके अंदर कैसा रहेगा वो हम कहेंगे मार्केट में कैसा रिस्पॉन्स होगा। बाकी का आ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, क्योंकि हम यूनिक कंटेंट लाते रहते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you so much. बहुत जल्द।